Hello everyone, this is Rahul Bhardwaj and I welcome you all to Pathfinder. आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसका एक आपका विवाद चल रहा था Delhi Metro rail corporation DMRC के साथ, और यहाँ पे इनको Arbitration अवार्ड के अंदर जीत मिली थी और यही मामला आगे चल के सुप्रीम कोर्ट में जाता है। वहाँ पे भी अनिल अंबानी की जो ये रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप का पार्ट है, तो इसको यहाँ पे ये जीत मिलती है और six thirty two million that is around forty six forty seven hundred crore का Arbitration ये Delhi Metro के अगेंस्ट में यहाँ पे जीत जाते हैं। पूरे इशू को देखेंगे, दोनों के बीच में क्या विवाद चल रहा था Delhi Metro के रिगार्डिंग और किस तरह से यहाँ पे अवार्ड जो है अनिल धीरूभाई अंबानी जो ग्रुप है उसके फेवर में गया है। आगे बढ़ने से पहले this is brief introduction about me, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये आज जो डिसीजन आया सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मामला गया था, उससे पहले जो ट्रिब्यूनल ऑर्डर था वो आपका अनिल धीरूभाई अंबानी के फेवर में गया था। वही मामला आगे दिल्ली हाई कोर्ट में जाता है और फिर सुप्रीम कोर्ट में जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट में भी फाइनली यहाँ पे एग्री कर दिया है और इसी के साथ जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको ये ट्वेंटी एट हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का ओरिजिनल अमाउंट था और यहाँ पे अगर इंटरेस्ट मिलाते हैं तो फोर्टी सिक्स हंड्रेड करोड़ रुपीज़ ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट बनता है। डीएमआरसी मैं आपको बता दूं, Delhi Metro रेल कॉरपोरेशन जो कि एक जॉइंट वेंचर है, दिल्ली गवर्नमेंट और भारत सरकार का जॉइंट वेंचर है, उसके अंदर काफ़ी सारे इश्यूज चल रहे थे और इसका थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हम यहाँ पे देख लेते हैं। दो हज़ार आठ के अंदर एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है डीएमआरसी के बीच में और डी ए एम ई पी एल, ये जो D A M E P L है that is Delhi airport metro express private limited, जो कि प्रमोट की गई थी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के द्वारा। रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप का पार्ट है। तो डीएमआरसी और रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के बीच में दो हज़ार आठ में ये एग्रीमेंट हुआ कि आ, किस तरह से इसको डिज़ाइन किया जाएगा। ये जो पूरा आपका you have airport metro express line है जो कि नई दिल्ली से आपका एयरपोर्ट तक जा रही है और आगे द्वारका सेक्टर इक्कीस तक भी जा रही है। तो नई दिल्ली से एयरपोर्ट आपको बीस मिनट के आसपास ये टाइम लेती है और पहुंचा देती है, तो बहुत ही एफिशिएंट वे है ट्रांसपोर्टेशन का। और ये पहला आपका PPP public private partnership agreement था डीएमआरसी का और यहाँ पे ये लगभग बाईस किलोमीटर की एक्सप्रेस लाइन स्टार्ट होती है जिसकी कॉस्ट लगभग पाँच हज़ार आठ सौ करोड़ थी। इसको शुरू होना था दो हज़ार दस के कॉमनवेल्थ गेम से पहले, लेकिन दो हज़ार ग्यारह में फाइनली स्टार्ट होती है और स्टार्ट होने के एक साल के अंदर ही यहाँ पे विवाद शुरू हो जाता है। और दो हज़ार बारह के अंदर जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की ये D M E P L that is ये अपना ऑपरेशन बंद करना स्टार्ट करती है। ये कहती है कि काफ़ी सारे टेक्निकल डिफेक्ट्स यहाँ पे आ रहे हैं, हमें यहाँ पे जो है इस लाइन पे ऑपरेट करने में नुकसान हो रहा है, फ़ायदे की जगह नुकसान हो रहा है। इसका रीज़न इन्होंने बताया कि जो राइडरशिप है, हमारा टारगेट ये मेंशन किया गया था कि फोर्टी थाउजेंड पर पर्सन, मतलब पर डे पर पर्सन रहेगा यहाँ पे, लगभग चालीस हज़ार लोग डेली यहाँ पे राइड करेंगे, लेकिन हमें यहाँ पे बीस हज़ार की ही राइडरशिप मिल रही है और कम लोगों के राइड करने से ऑपरेशनल जो कॉस्ट है वो भी नहीं निकल पा रहा है, हमें नुकसान हो रहा है। इसके अलावा जो दूसरे तरीके हैं रेवेन्यू रेज करने के, जैसे एडवर्टाइजिंग हो गया, लीज आउट करना शॉप्स को, प्रॉपर्टी डेवलपमेंट एटसेट्रा, तो इसकी वजह से इन्होंने कहा कि हमें यहाँ पे नुकसान हो रहा है, हम इसको इस तरह से ऑपरेट नहीं कर पाएंगे। और यही मामला आपका आगे चलता है और जो DAMEPL है, that is from Reliance Infrastructure, हालांकि इसका कॉन्ट्रैक्ट तो ये रहता है कि 30 साल के लिए रहेगा, लेकिन 2012 से ये आपका टर्मिनेशन का नोटिस इसको दे देता है और फाइनली 2013 के अंदर अपना पूरा ऑपरेशन जो है इसे स्टॉप कर देते हैं। इसके बाद ये जो DMRC है ये पूरा इसको ऑपरेशन को टेक ओवर यहाँ पे कर लेती है और अपनी तरफ से इसको फंक्शनल रखती है, पूरी लाइन फंक्शनल रहती है। और इसके बाद राइडरशिप भी यहाँ पे इंक्रीज़ होती है, सारी चीज़ें इंप्रूव होना स्टार्ट हो जाती है। लेकिन जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ से ये DAMEPL है और ये जो पूरा मैटर है ये आपका Arbitration ट्रिब्यूनल के अंदर चला जाता है, Arbitration के लिए चला जाता है कि दोनों के बीच में जो विवाद है कॉन्ट्रैक्ट को लेके ये किस तरह से सॉर्ट आउट होगा। तो ये विवाद आपका ट्रिब्यूनल में जाता है और फाइनली 2017 में जो ट्रिब्यूनल है वो DAMEPL that is Reliance Infrastructure के फेवर में डिसीजन देता है और वहाँ पे DMRC को ये कहता है कि आप लगभग 2950 करोड़ रुपए कंपनसेशन अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट आप पे करेंगे रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर को यहाँ पे। और रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने ये जो पूरा अमाउंट यहाँ पे इंटरेस्ट को आ, मिला के बताया वो था 4500 करोड़ रुपीज़। लेकिन ये मामला वापस दिल्ली हाई कोर्ट में जाता है और दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर जो आपकी आ, ये बेंच होती है डिविजनल बेंच, वो इसके दिल्ली DMRC के फेवर में जाती है और फिर फाइनली ये मामला आपका सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है। तो अभी जो डिसीजन आया है, कल जो डिसीजन यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है that is regarding Supreme Court's divisional bench जो है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये डिसीजन आपका आया है और ये सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे मेंशन किया है कि जो Arbitration अवार्ड का डिसीजन था that is right, आपको जो ओरिजिनल अमाउंट है वो भी पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो टोटल लाइबिलिटी लगभग 4600 करोड़ रुपीस के आसपास आ जाती है और इतना पैसा रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर को दिया जाएगा। टर्मिनेशन क्लॉज क्या था, कॉन्ट्रैक्ट में क्या चीज़ मेंशन थी उसे देखते हैं और पूरी कॉन्ट्रोवर्सी क्या थी वो भी यहाँ पे मेंशन है। टर्मिनेशन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, इसमें ये क्लॉज के अंदर आपका जो कॉन्ट्रैक्ट था वहाँ पे ये मेंशन था कि अगर टर्मिनेशन किया जाता है, कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म किया जाता है, even in the event of default on DMEPL's part, अगर इसकी तरफ से भी होता है, so DMRC shall pay to the concessionaire. Concessionaire मतलब uh, ऐसा कोई भी प्राइवेट पार्टी जिसको अप्रूवल मिला है गवर्नमेंट की लैंड के ऊपर काम करने के लिए, है ना, approval to operate on the government land, तो वो कंसेशनर हो गया। इस केस के अंदर आपका रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर कंसेशनर होगा। तो DMRC shall pay the Reliance Infrastructure by way of termination payment an equal amount to 80% of the debt due. जितना डेट ड्यू है उसका 80% ये इसको पे करेगी। तो इसी हिसाब से ये जो पेमेंट है इसके फेवर में गया है।
यहाँ पे कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई थी 2018 में जब दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे एलिगेशन लगाया गया। उन्होंने एक रिपोर्ट आपकी आपकी सबमिट करी अपनी एडवाइजरी बॉडी के बेसिस पे 2018 में एक रिपोर्ट बनाई और उस रिपोर्ट में उन्होंने कहा कि यहाँ पे एग्रीमेंट को इस तरह से रिलायंस के फेवर में किया गया कि जो सरकारी खजाना है उसे नुकसान हो रहा है। फॉर एग्जांपल रिपोर्ट ने क्लेम किया कि जो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट है, ये जो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट है जिसे टीपीसी कहा जा रहा है, इसको आपने इसका जो प्रोविज़न है इसके अंदर आपने ये कैप नहीं किया है ना, which is the standard practice in the public private partnership as it caps the termination liability on the government. तो ये जो टीपीसी थी इसको आपने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया, टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट को यहाँ पे रिमूव कर दिया और इसकी वजह से क्या हुआ, आपकी कॉस्ट इंक्रीज होना स्टार्ट हो गई ओवरऑल। और यहाँ पे एलिगेशन ये भी लगाया गया कि इन्होंने जो अननेसेसरी फीचर है उसको ऐड किया और जो टोटल कॉस्ट है प्रोजेक्ट की वो इंक्रीज करना स्टार्ट किया। तो ये रिपोर्ट 2018 वाली रिपोर्ट ये कह रही है कि जो विलफुल ओमिशन था, जानबूझ के ये टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट का जो आपका क्लॉज था ये हटाया गया in case of Reliance infrastructure is one of the main reason why the private concessionaire, यहाँ पे आपकी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको इतना बड़ा ये आर्बिट्रल अवार्ड मिल रहा है। ये 2018 की रिपोर्ट के अंदर इन्होंने क्लेम किया, लेकिन यहाँ पे डीएमआरसी और रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों ने इस कमेंट, इस पर कोई कमेंट करने से मना कर दिया। ये रिपोर्ट जब आई जहाँ पे ये कहा गया कि अनफेयर फाइनेंशियल एडवांटेज दिया जा रहा है रिलायंस को, तो वहाँ पे जो दिल्ली के सीएम है उन्होंने सीबीआई की प्रॉब की यहाँ पे मांग की थी और उन्होंने ये मेंशन किया था कि इसकी वजह से जो है दिल्ली गवर्नमेंट और सेंटर को यहाँ पे एक साथ इतना सारा पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये पूरा यहाँ पे देखा जाए कि किस तरह से इनको फेवर किया गया है मैटर को, और ये पूरी कंट्रोवर्सी चली। और इसी बीच में आपका आर्बिट्रल अवार्ड के बाद में ये मैटर फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था और अभी सुप्रीम कोर्ट ने रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के फेवर में यहाँ पे फैसला दिया है। So that's all for today. PDF of the session will be available here. इसके अलावा आप मुझे आप Unacademy के साथ जुड़ सकते हैं कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में जीएस प्लस ऑप्शनल, जिसकी प्राइस आपकी 49,000 है। इसकी प्राइसेस बढ़ने वाली हैं। इसके लिए आप जा सकते हो, सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Use the code RBLIVE to get 10% extra. ये आइकॉनिक के प्राइसेस हैं, आइकॉनिक पे कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाते हैं। केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हो तो ये केवल ऑप्शनल की प्राइसेस हैं। 15 सितंबर से आपके नए बैचेज स्टार्ट हैं, इनमें आप एनरोल कर सकते हैं। और हर संडे स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, यहाँ पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फ्री टेस्ट सीरीज का भी बेनिफिट ले सकते हैं। That's all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best. Have a great day.